हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आज मैं आपको हाफ़ के जी के रेड वेलवेट केक के सारे डिटेल्स, सारे मेजरमेंट्स एकदम सही से बताऊंगी। एक्चुअली मेरी भी ये रेड वेलवेट केक की पहली ही ऑर्डर है। मेरा लास्ट ट्रफल केक मैंने जिन्हें दिया था ना, उन्होंने उसी दिन उनके नेक्स्ट सेलिब्रेशन के लिए रेड वेलवेट केक की ऑर्डर दी मुझे। तो किसी भी प्रोडक्ट के लिए ना ये जो कस्टमर सेटिस्फेक्शन है यही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये ट्रफल केक मैंने उनके बेटे के बर्थडे पर दिया था और रेड वेलवेट केक उन्होंने अपने हस्बैंड के बर्थडे पर ऑर्डर किया है। बिल्कुल market style red velvet cake बनाने की कोशिश की है मैंने, वो भी कम से कम बजट में। उसके लिए कौन सा प्रीमिक्स, कितना प्रीमिक्स यूज़ करो, उसकी प्राइस कैसे ले, सब कुछ बताऊंगी। आपको पता होगा red velvet cake normal cake से महंगा होता है, तो वो क्यों होता है, इसमें ऐसे क्या ख़ास होता है, रेड वेलवेट मतलब एक्चुअली क्या होता है, और इसे अगर आप कम बजट में बनाना चाहो तो इसमें कौन सी चीज़ को कौन सी चीज़ से रिप्लेस कर सकते हो वो भी देखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों, मार्केट में ना रेड वेलवेट केक के लिए डायरेक्टली एक प्रीमिक्स मिलता है जिसमें थोड़ी सी आलमंड पाउडर और थोड़ी सी कोको पाउडर होती है स्पंज को रिच बनाने के लिए। पर ये रेड वेलवेट प्रीमिक्स हर जगह इजीली मिलता नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप ना सिंपली वनीला प्रीमिक्स से भी रेड वेलवेट केक बना सकते हो। अब इस केक के लिए ना स्पंज हम थोड़ा सा ज़्यादा ही बनाएंगे क्योंकि इसमें से थोड़ा सा स्पंज हमें बाद में डेकोरेशन के लिए भी यूज़ करना है। अभी सिंपली ये देखो, हाफ़ किलो का रेड वेलवेट केक बनाने के लिए मैंने ये अराउंड 180 ग्राम वनीला प्रीमिक्स लिया है और इसमें ना बस एक छोटा चम्मच लाइट कोको पाउडर डाली है। ध्यान रखना इसमें कंपलसरी लाइट कोको पाउडर ही यूज़ करना, डार्क कोको पाउडर बिल्कुल भी ना डालना, नहीं तो केक का कलर ख़राब हो सकता है। अब इसमें जाएगा दो चम्मच से थोड़ा सा कम तेल, मैंने सनफ्लावर ऑयल यूज़ किया है। और अब यहाँ पर मैंने लिया है ये चॉकलेट एसेंस, क्योंकि चॉकलेट का फ्लेवर तो हमें केक में चाहिए, पर कलर मेंटेन रहे इसलिए कोको पाउडर नहीं डाल सकते ज़्यादा, तो मैंने थोड़ा सा चॉकलेट एसेंस यूज़ किया है। एसेंस डालने के बाद ये देखिए, ये रेड जेल कलर यूज़ कर रही हूँ मैं। वैसे आप इसमें पाउडर कलर या लिक्विड कलर भी यूज़ कर सकते हो, पर ध्यान रखना उनसे जेल कलर जितना अच्छा डार्क कलर नहीं आएगा। अब दोस्तों, जैसे मैंने आपको बोला प्रीमिक्स में आलमंड पाउडर का यूज़ होता है या कहीं-कहीं पर आलमंड पाउडर की जगह मिल्क पाउडर का यूज़ किया जाता है। बस स्पंज को रिच बनाना ये पर्पज़ होता है। जो प्रीमिक्स मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये ऑलरेडी अच्छे क्वालिटी का है। मैंने यहाँ पर प्रिस्टिन का प्रीमिक्स इस्तेमाल किया है, इसकी टेस्ट ऑलरेडी बहुत अच्छी आती है। तो मैं इसमें आलमंड पाउडर या मिल्क पाउडर दोनों में से एक भी चीज़ नहीं डाल रही हूँ। अगर आप मैदा से स्पंज बनाते हो ना तो उसमें आप थोड़ी सी आलमंड पाउडर या थोड़ी सी मिल्क पाउडर इस्तेमाल ज़रूर करना, ठीक है। चलिए अब लगभग आधा कप जितना पानी का यूज़ करके ये केक का बैटर बनाया है हमने, और आप देख सकते हो कैसे रिबन कंसिस्टेंसी है इसकी।
अब हाफ़ के जी का केक है तो मैंने इसे छः इंच के टिन में डाला है। तो देखा ना, रेड वेलवेट का स्पंज बनाना काफ़ी आसान होता है, पर इसकी मेन टेस्ट जो होती है ना, वो इसके चीज़ फ्रॉस्टिंग से आती है। मतलब ये रेड स्पंज और चीज़ी वेलवेटी फ्रॉस्टिंग। तो पहले सारा का सारा बैटर इस टिन में डालकर इस टिन को बेकिंग के लिए अगारो के ओटीजी में 180 डिग्री सेल्सियस पर रखा है मैंने। और 30 मिनट के बाद बाहर निकालने पर इसे ना थोड़ी देर से ढक कर रखना तो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा ये। तब तक वेलवेटी फ्रॉस्टिंग बना लेते हैं। तो फ्रॉस्टिंग बनाने के लिए आज मैंने यहाँ पर ये ट्रोपोलाइट की क्रीम यूज़ की है। अब आपके पास जो भी व्हिपिंग क्रीम अवेलेबल होती है वो यूज़ कर सकते हो, पर स्टार व्हिप और ट्रोपोलाइट हमारे यहाँ पर सारी बेकरीज में यही ब्रांड्स यूज़ किए जाते हैं और आसपास के शॉप में यही वाली क्रीम अवेलेबल भी होती है। अब हाफ़ के जी के केक के लिए ना एक कप से कम व्हिपिंग क्रीम लेना, क्योंकि क्रीम की क्वांटिटी बाद में काफ़ी बढ़ने वाली है, तो इतनी व्हिपिंग क्रीम काफ़ी है। पहले इसे हम लो मीडियम स्पीड पर थोड़ा सा व्हिप कर लेंगे और व्हिपिंग का स्पीड धीरे धीरे से बढ़ाकर हाई कर देंगे। हाई स्पीड पर बस दो से तीन मिनट व्हिप करो तो आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से व्हिप हुई है क्रीम। अब रेड वेलवेट केक का जो सबसे किंग इंग्रेडिएंट है वो है चीज़। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये चीज़ स्प्रेड लिया है। नॉर्मली चीज़ फ्रॉस्टिंग बनाने के लिए मार्केट में अलग से चीज़ क्रीम मिलती है दोस्तों। डिलेक्टा की चीज़ क्रीम आपको पहले दिखाई थी मैंने, पर एक तो वो काफ़ी ज़्यादा महंगी भी होती है और दूसरी बात आसानी से हर जगह मिलती भी नहीं। आज मुझे क्रीम चीज़ यहाँ पर नहीं मिली, पर केक तो देना था, तो मैंने ये चीज़ स्प्रेड ही यूज़ किया है। अब जहाँ पर इसकी प्राइस 200 ग्राम की 110 रुपीज़ है, चीज़ स्प्रेड की कीमत अराउंड 200 रुपीज़ 150 ग्राम की ही होती है। तो देखा जाए तो डबल से भी ज़्यादा कीमत है उसकी। तो ये आपकी चॉइस है दोस्तों, आप इनमें से कोई भी एक चीज़ यूज़ करो और जो चीज़ यूज़ करो ना उसके हिसाब से ही कस्टमर से पैसे लो, ठीक है। मैंने इस फ्रोस्टिंग में ऑलमोस्ट 170 ग्राम चीज़ यूज़ किया है। आ, मतलब जितनी क्रीम है ना ऑलमोस्ट उतना ही चीज़ है इसमें। तो टेस्ट आप इमेजिन कर सकते हो कितना चीज़ी चीज़ी है ये। मैंने इस केक का फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्ज किया है। अगर आप चीज़ क्रीम यूज़ करो तो उसकी कीमत आप और भी ज़्यादा ले सकते हो। अब ये अपना केक यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर पर आया है, इसको भी कट करके तीन लेयर्स में डिवाइड करेंगे हम। बहुत ही बढ़िया सा स्पंज बना है, कलर आप देख सकते हो कितना अच्छा है। तो चलिए फटाफट से इसका आइसिंग कर लेते हैं। दोस्तों अगर आप स्क्रैच से मैदा से केक बनाना चाहते हो ना तो उसकी भी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में रखी है, आप ज़रूर चेक करना। अब स्पंज पर अच्छे से शुगर सिरप लगाकर ऊपर से अच्छी क्वांटिटी में चीज़ क्रीम फ्रॉस्टिंग लगाते हुए बढ़िया से आइसिंग किया है मैंने केक का।
अच्छा, अभी तो मैंने आपको चीज़ क्रीम, चीज़ स्प्रेड के बारे में बताया, पर अगर आप लो बजट में इस केक को बनाना चाहते हो या कस्टमर को चीज़ का फ्लेवर अच्छा ना लगता हो तो चीज़ की जगह कई लोग वाइट कंपाउंड चॉकलेट का भी इस्तेमाल करते हैं। वाइट कंपाउंड का गनाश बनाकर क्रीम में वो यूज़ कर सकते हो। वैसे वाइट कंपाउंड भी महंगा ही होता है तो कीमत में उतना ज़्यादा तो बचेगा नहीं, पर मैंने आपको बस ऑप्शन बता दिए हैं, बाकी ये आपकी चॉइस है। तो केक का बढ़िया से आइसिंग कर लिया है हमने। इसे बहुत ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसे रेड कलर से ही कवर करना है। वेट मैंने चेक किया 518 ग्राम है, तो बोर्ड का वेट छोड़ो तो अभी थोड़ा सा कम ही है ये, जो भी डेकोरेशन के बाद एकदम सही हो जाएगा, देखना आप। केक के लेयर्स कट करते वक्त जो एक्स्ट्रा स्पंज निकल गया था ना, उसको हमने मिक्सिंग जार में डालकर अच्छे से पीस लिया है और इन क्रम्स से ही हम अपने केक का बाकी का डेकोरेशन करेंगे। इन्हें आप केक पर हाथों से भी लगा सकते हो या फिर ऐसे पैलेट नाइफ का यूज़ करना आपको आसान लगे तो इसे भी यूज़ कर सकते हो आप। रेड वेलवेट का डेकोरेशन बड़ा सिंपल और आसान होता है दोस्तों। साइड से तो मैंने इसे क्रम से ही कवर कर लिया है। अब टॉप पर सेंटर में हमें क्रम्स नहीं डालने, तो सेंटर में ना मैंने एक कटोरी रखी है ऐसे पलट कर, इसके साइड साइड में हम इसे क्रम से कवर करेंगे। पूरे तरीके से कवर करने के बाद अब कटोरी को उठाया है मैंने, इस बीच के पोर्शन को अभी हमें इसे वाइट ही छोड़ना है। अब बोर्ड को क्लीन करके छोटा सा एक स्टार नोज़ल लेकर मैंने इसकी बॉर्डर भी बना ली है दोस्तों। एकदम सिंपल डेकोरेशन है, पर जो इसका फाइनल लुक होगा ना वो बहुत ही सुंदर आएगा। कस्टमर के डेकोरेशन को लेकर कुछ डिमांड नहीं थी तो मुझे जो ठीक लगा मैंने वो किया है। टॉप में यूज़ करने के लिए ये देखिए ये वाला नोज़ल लिया है मैंने। जो भी सेंटर का वाइट पोर्शन हमने छोड़ा है ना उसको एक बॉर्डर करेंगे पहले। और अब सेंटर में ना मैंने हैप्पी बर्थडे का राउंड वाला टैग लगा दिया। वैसे तो ये केक अभी कंप्लीट हुआ है, पर कस्टमर ने इस पर बाबा लिखने को बोला था। मराठी में पापा को बाबा बोलते हैं। केक पर लिखना <laughs> अभी भी मुझे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट ही लगता है, पर कस्टमर ने बोला तो लिख दिया मैंने। और ये देखिए ये है मेरे केक का फाइनल लुक और ये है मेरे केक का फाइनल वेट। केक बोर्ड का वेट अराउंड 50 ग्राम होता है, तो देखा कितना परफेक्ट बना है, टेस्ट भी और वेट भी। कस्टमर के रिव्यूज़ तो बहुत अच्छे आए थे, उन्हें ये केक बहुत अच्छा लगा। आपको कैसा लगा कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप मुझे यूट्यूब, Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। फिर मिलेंगे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।